संतरा नगरी की सेंट्रल जेल के अंदर जल्द ही कायाकल्प नजर आने वाला है। जेल के अंदर नवीनीकरण का कार्य शुरू किया गया है। इसके लिए शासन की ओर से 18 करोड़ रुपए की निधि मंजूर की गई है। कोरोना संक्रमण के चलते जेल के लिए मंजूर की गई निधि नहीं मिल पाई थी, जिसके चलते जेल के अंदर नवीनीकरण का कार्य ठप पड़ा था।
हाल ही में शासन की ओर से करीब आठ करोड़ रुपए की निधि जेल प्रशासन को मुहैया कराई गई। निधि मिलते ही जेल के अंदर आठ नए बैरक का निर्माण कार्य शुरू कर दिया गया है। बैरक निर्माण कार्य का दो दिन पहले जेल अधीक्षक अनूप कुमरे के हाथों भूमि पूजन किया गया। अधीक्षक कुमरे के अनुसार जेल के अंदर लंबे अंतराल के बाद नवीनीकरण का कार्य शुरू किया गया है। जेल में आठ नए बैरक के अलावा कैदियों के टॉयलेट, स्नान गृह की जगह और बैरक की सभी छतों की सीमेंट शीट को निकालकर टीन शेड लगाया जाएगा। जेल में कई बैरक की सीट खराब हो चुकी है। जेल अधीक्षक कुमरे ने कहा कि सेंट्रल जेल के अंदर में दीवारों में भी सुधार किया जाएगा। nagpur की सेंट्रल जेल ब्रिटिश काल में बनी है। करीब एक सौ अट्ठावन साल पुराने सेंट्रल जेल के अंदर अब कुछ पुराने बैरक का नवीनीकरण का कार्य शुरू किया गया है। जेल के अंदर बैरक का निर्माण कार्य शुरू हो जाने से जेल के अंदर बाहर आने जाने वाले मजदूरों की रोजाना गहन जांच पड़ताल होती है। उसके बाद ही उन्हें अंदर जाने की अनुमति दी जाती है। जेल में कैदियों के परिजनों के लिए बनाए गए मुलाकात कक्ष और विजिटर कक्ष का भी सौंदर्यीकरण किया जाएगा। जेल में कई बार बाहर से वकील, पुलिस अधिकारी या अन्य अधिकारी आकर विजिटर कक्ष में बैठते हैं। सेंट्रल जेल के अंदर आठ नए बैरक का निर्माण शुरू किए जाने से कैदियों को रखने में आसानी होगी। मौजूदा समय में ढाई हजार से अधिक कैदी सेंट्रल जेल में बंद हैं। यहाँ पर क्षमता से अधिक कैदी बंद है। जेल प्रशासन के अधिकारियों को इन कैदियों को संभालना काफी मुश्किल हो रहा है। इसके साथ ही जहां इसके पहले जेल के पूर्व अधिकारी ने जेल परिसर में साफ सफाई के लिए सत्तर से अधिक कैदियों को काम पर लगाया था, वहीं मौजूदा समय में सात कैदी है जिन्हें साफ सफाई के काम पर लगाया जाता है। जेल परिसर का दायरा काफी बड़ा है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ दिशा अटवा, BCN news, nagpur.